हेलो स्टूडेंट्स, Maths zone के यूट्यूब चैनल में आपका फिर से स्वागत है। आज के टॉपिक में हम पढ़ेंगे दो विषमतलीय रेखाओं के मध्य की न्यूनतम दूरी के बारे में। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। अगर आपके पास रेखा सदिश रूप में है इस प्रकार से आर वेक्टर बराबर A one vector plus lambda B one vector और आर वेक्टर बराबर A two vector plus lambda B two vector, और ये दोनों रेखाएँ क्या हैं, विषमतलीय हैं। विषमतलीय। अब विषमतलीय का मतलब क्या है? विषमतलीय रेखाएँ क्या होती है कि ऐसी रेखाएँ जो समांतर नहीं हो, समांतर नहीं हो और न ही प्रतिच्छेदित करती हो, और न ही प्रतिच्छेदित करती हो, प्रतिच्छेदित करती हो, प्रतिच्छेदित भी नहीं करती है, तो ऐसी रेखाओं को विषमतलीय रेखाएँ कहते हैं। यानी कि वो समांतर भी नहीं होनी चाहिए और प्रतिच्छेदित भी नहीं होनी चाहिए। तो इसका मतलब क्या है कि वो दो अलग-अलग तल में होगी। जैसे हम एक यहाँ पे गना बना देते हैं और ये सभी तल इसके अलग-अलग हैं, ये तल सभी अलग-अलग, ये तल अलग है, ये तल अलग-अलग है। तो अगर एक तल यहाँ, एक तल यहाँ है और एक तल ये ले लीजिए, तो अगर एक रेखा यहाँ पर है, एक रेखा यहाँ पर है, तो ये दोनों रेखाएँ आपस में कभी भी काटेगी नहीं, क्योंकि इसका तल अलग है, इसका तल अलग अलग है, और ना ही ये दोनों आपस में क्या होगी, समांतर होगी। तो अगर इनके मध्य की हमको न्यूनतम दूरी निकालनी है, अगर हमको इनके मध्य की न्यूनतम दूरी निकालनी है तो किस प्रकार से निकालेंगे वो अभी हम सूत्र देखेंगे। तो आपको क्या करना है, आपको दूरी का सूत्र लगाना है और दूरी का सूत्र हमेशा मॉड में आता है, मॉड लगाएँगे। आप यहाँ लिखेंगे A two vector minus A one vector dot B one vector cross B two vector upon mod B one cross B two. तो ये सूत्र आप याद रखिएगा। ये सूत्र आपको कब लगाना है, जब रेखाएँ आपके पास सदिश रूप में आए। जब रेखाएँ आपके पास किस रूप में आए, सदिश रूप में आए। ये चीज आप याद रखिएगा। अब आपके पास है कि अगर रेखाएँ आपके पास कार्तीय रूप में आए, तो ये बात आपको समझ में आ गई होगी कि विषमतलीय क्या होता है, जो समांतर भी नहीं हो और प्रतिच्छेदित भी नहीं होती है। ऐसी रेखाएँ जो समांतर भी नहीं होती और प्रतिच्छेदित भी नहीं होती है, उन्हें विषमतलीय रेखाएँ कहते हैं। अब हमारे पास है कि अगर हमारे पास जो रेखाएँ हैं वो कार्तीय समीकरण के रूप में आ गई, जैसे x minus x one upon A one बराबर y minus y one upon B one, z minus z one upon C one, और दूसरा x minus x two upon A two, y minus y two upon B two, z minus z two upon C two. जैसे रेखाएँ ये आ गई। तो आप दूरी का सूत्र कैसे लगाएँगे, तो ये थोड़ा दूरी का सूत्र बड़ा है, ध्यान रखिएगा। दूरी बराबर मॉड लगा दिया हमने ताकि दूरी हमेशा धनात्मक आए। तो किस प्रकार से लिखा जाएगा वो ध्यान दीजिएगा थोड़ा। सारणिक ज्ञात करनी है किसकी, X two minus X one, Y two minus Y one, Z two minus Z one, Y two minus Y one. इसका आपको क्या करना है, सारणिक ज्ञात करनी है। यहाँ नीचे क्या लिखेंगे, A one B one C one, A two B two C two. तो इस प्रकार से आप क्या करेंगे, यहाँ पर पहले सारणिक ज्ञात करेंगे, इसके बाद में नीचे यहाँ पे क्या लिखा जाएगा वो लिखते हैं। यहाँ पर आपके पास आएगा अंडर रूट, यहाँ आएगा B one C two minus C one B two का होल स्क्वायर, इसका इससे गुणा किया माइनस इसका इससे गुणा किया। इसी प्रकार से आप लिख सकते हैं A one C two minus A two C one का होल स्क्वायर प्लस आप इसी प्रकार से लिख सकते हैं A one B two minus B one A two का होल स्क्वायर। अगर आपको ये कॉम्प्लिकेटेड लगता है फॉर्मूला, अगर आपको ये हार्ड लगता है और आपके पास कार्तीय समीकरण दिए हुए हैं, तो आप क्या कीजिए, उसको पहले सदिश में बदल दीजिए। सदिश में बदलना आता है आपको, तो सीधा सा पहले इस कार्तीय समीकरण को सदिश में बदल दीजिए और ये फॉर्मूला लगा लीजिए। अगर आपको ये कॉम्प्लिकेटेड लगता है, हार्ड लगता है, तो काम वही है, जो आप काम इसमें करेंगे वही काम इसमें भी करना पड़ेगा। लेकिन आपको अगर ये फॉर्मूला थोड़ा डाउटफुल लगता है कि भाई मैं यहाँ पे गलत कर दूंगा या मेरे से गलती हो सकती है, तो आप क्या कीजिए, समीकरण को सदिश में बदल दीजिए और फिर ये सूत्र लगा लीजिए। एक सूत्र और याद रखिएगा, यदि दो रेखाएं, दो रेखाएं समांतर हो, यदि दो रेखाएं क्या हो, समांतर हो, यदि दो रेखाएं समांतर हैं तो दूरी का सूत्र हो जाएगा आपके पास, देखिएगा, B vector cross A two minus A one upon mod B vector. अब आप बोलेंगे कि दो रेखाएं अगर समांतर है तो हमने खाली बी वेक्टर ही क्यों लिखा है, तो याद रखिएगा, यहाँ पे मैं थोड़ा कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी बता देता हूँ कि यदि दो रेखाएं समांतर हैं तो जो बी वन वेक्टर होगा वो या तो बी टू वेक्टर के बराबर होगा या फिर क्या होगा, B one vector lambda B two vector के बराबर होगा। अगर ये दो कंडीशंस आपको दिखती है तो वो दोनों रेखाएं क्या होगी, समांतर होगी, और उसके लिए आपको ये सूत्र लगाना है। यदि, यदि रेखाएं प्रतिच्छेदित हो जाए, यदि रेखाएं क्या हो जाती है, रेखाएं प्रतिच्छेदित करती है, रेखाएं क्या करती है, प्रतिच्छेदित, रेखाएं प्रतिच्छेदित होगी तो उनके मध्य की न्यूनतम दूरी क्या हो जाएगी? दूरी क्या हो जाएगी? न्यूनतम दूरी वो शून्य हो जाएगी, याद रखिएगा। उनकी न्यूनतम दूरी क्या हो जाएगी? ज़ीरो हो जाएगी। यानी कि इसके बराबर में हम ज़ीरो रखेंगे तो ये ज़ीरो के साथ चला जाएगा तो कंडीशन क्या बचेगी? कंडीशन बचेगी A two minus A one, ये वेक्टर है इंटू हमारे पास बचेगा B one cross B two बराबर ज़ीरो। अगर आप इसके रूप में देखना चाहते हैं तो ये चीज़ पूरी ज़ीरो हो जाएगी, नीचे वाली चीज़ इस तरफ़ जाएगी तो यहाँ पर, और ये वाली चीज़ बचेगी। यानी कि आप इसके बराबर में यूँ लिख सकते हैं, यहाँ जगह कम है तो आप याद रखिएगा, ये इतनी सी चीज़, इसका मान अगर ज़ीरो रहता है, इसका मान ज़ीरो रहता है तो वो रेखाएँ दोनों क्या करेगी? प्रतिच्छेदित करेगी। ठीक है, आपको ये पॉइंट याद रखना है। अब हम एक एग्जाम्पल देख रहे हैं, इस एग्जाम्पल में हमें न्यूनतम दूरी ज्ञात करनी है इन दोनों रेखाओं के मध्य की। सबसे पहले आप सॉल्यूशन में लिखेंगे A vector I cap plus दो जे कैप प्लस तीन K cap, A two vector चार आई कैप प्लस पाँच जे कैप प्लस छः K cap, B one vector, B one vector हमारे पास आई कैप माइनस तीन जे कैप प्लस दो के कैप, ताकि आपको पहले से ध्यान रहे कि हमें कौन कौन से मान किस प्रकार से रखने हैं। तो हमने इन चारों को अलग अलग लिख लिया, A one A two B one B two. तो अब सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको करना है A two vector minus A one vector, यानी कि इसके अंदर से ये माइनस करना है। इसके अंदर से ये माइनस करेंगे तो क्या आएगा, तीन आई कैप, तीन आई कैप प्लस तीन जे कैप प्लस तीन के कैप। इसके अंदर से माइनस किया तीन, इसके अंदर से माइनस किया तीन, इसके अंदर से माइनस किया तीन, तो तीन कॉमन ले लेते हैं, I cap plus J cap plus K cap. आप चाहें तो कॉमन नहीं ले तो भी आप रख सकते हैं। अब आपको क्या करना है कि B one vector cross B two vector निकालना है, B one vector cross B two vector, और इसका मान निकालना आपको आता है mod I cap J cap K cap. तो I cap J cap K cap यानी कि वन माइनस थ्री और टू, यहाँ हो जाएगा टू, यहाँ हो जाएगा थ्री, यहाँ हो जाएगा वन। इसको आपको सॉल्व करना है तो सॉल्व कर लीजिए, B one cross B two, सारणी को खोलना है तो मैं डायरेक्ट क्वेश्चन करने की कोशिश करूँगा। तो देखिएगा आप, ये इससे गुणा होगा, माइनस का तीन माइनस का छः, तीन दूनी छः होता है तो माइनस लगता है, तो माइनस का तीन और माइनस का छः हो गया माइनस का नौ आई कैप। फिर ये माइनस लगाया, इसको इससे गुणा करेंगे एक, इसको इससे गुणा करेंगे चार, एक माइनस चार, एक माइनस चार हो गया माइनस का तीन, और वो माइनस पहले यूँ लगा था ना प्लस माइनस प्लस, तो माइनस माइनस प्लस तीन जे कैप। अब के के की बात करते हैं तो ये हो गया तीन, तीन दूनी छः, ये हो गया प्लस का नौ के कैप। ठीक है, अब आपको क्या निकालना है, मॉड निकालना है, mod B one cross B two. तो आपके पास क्या आएगा, अंडर रूट माइनस नाइन का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर प्लस नाइन का स्क्वायर। ठीक है, तो कितना हो गया आपके पास, अंडर रूट इक्यासी प्लस नौ प्लस इक्यासी, इक्यासी और नौ हो गए नब्बे, नब्बे और इक्यासी हो गए एक सौ इकहत्तर। ये आपके पास मॉड आ गया। अब आपको क्या करना है, दूरी का सूत्र लगाना है। तो दूरी का सूत्र किस प्रकार से लगाएंगे, दूरी का सूत्र मॉड क्या लिखेंगे, A two vector minus A one vector dot, ये ध्यान रखिएगा यहाँ पे डॉट लगाना है। फिर आप क्या लिखेंगे, B one vector cross B two vector upon mod B one cross B two. तो A two minus A one का मान आपके पास क्या था, तीन, बार लिख दिया मैंने, I cap plus J cap plus K cap dot B one cross B two का मान माइनस नौ आई कैप प्लस तीन जे कैप प्लस नौ के कैप बट्टा, यहाँ मॉड लगाइएगा, धनात्मक मान आएगा, नीचे आएगा अंडर एक सौ इकहत्तर। अब आपको इसको सॉल्व करना है तो सॉल्व कर सकते हैं। ये तीन मैंने बाहर ही रखा, ये इससे गुणा होगा तो माइनस का नौ, ये इससे गुणा होगा तो प्लस का तीन, ये इससे गुणा होगा तो नौ। इसको इससे गुणा किया, डॉट प्रोडक्ट करना आता है सबको, नौ से नौ कैंसिल हो गया, अंडर में एक सौ इकहत्तर पड़ा ही है, तो तीन दिया नौ, नौ बट्टा अंडर रूट एक सौ इकहत्तर। तो आपके पास आंसर है नौ बट्टा एक सौ इकहत्तर। आप चाहें तो इसको छोटे डिजिट्स में बांट कर भी आगे लिख सकते हैं, नाइनटीन इंटू नाइन, ठीक है। नौ का आप वर्गमूल लेंगे, बाहर आ जाएगा, तो ये आंसर आएगा finally three upon under root nineteen. आप पीछे लिख दीजिएगा इकाई, लंबाई है ना, इसलिए आप पीछे क्या लिख देंगे, इकाई लिख देंगे। अब हमारे पास रेखा कार्तीय रूप में है और अगर आपको ये कार्तीय रूप में सॉल्व करना है तो या तो आप फॉर्मूला लगाएंगे कार्तीय रूप का, नहीं तो आप इसको चेंज करेंगे सदिश रूप में। तो अगर आप सदिश रूप में चेंज करना चाहें तो सदिश रूप में डायरेक्ट भी चेंज कर सकते हैं। किस प्रकार से करेंगे देखिएगा। अगर आप इसको लिखना चाहते हैं सदिश रूप में तो आप किस प्रकार से लिखेंगे, आर वेक्टर बराबर तीन आई कैप प्लस चार J cap minus K cap plus lambda दो I cap plus J cap minus तीन के कैप। यानी ऊपर वाली चीज़ आगे लिखी जाती है और नीचे वाली चीज़ पीछे लिखी जाती है। इस प्रकार से मैंने बदल दिया है। इसी प्रकार से आप इसको बदलना चाहते हैं दूसरी रेखा को तो क्या बदलेंगे आप, क्या लिखेंगे, आई कैप प्लस तीन जे कैप प्लस के कैप और नीचे लैम्डा तो यहाँ पे मैंने लिख दिया, दूसरा लिख देंगे म्यू लिख देते हैं, और ये हो जाएगा माइनस का आई कैप प्लस का तीन जे कैप प्लस का दो के कैप। और इसके बाद में आपको यही काम करना है जो अपन ने पहले किया है। अगर आप इसको सदिश रूप में नहीं बदलना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, अगर आप इसको नहीं बदलना चाहते सदिश रूप में और आप चाहते हैं कि हम डायरेक्ट फार्मूला लगाएं, तो पहले फार्मूला लिख देते हैं, डी इज इक्वल टू क्या होगा, X two minus X one, Y two minus Y one, Z two minus Z one. यहाँ होगा A one B one C one, यहाँ होगा A two B two C two, यहाँ आएगा अंडर रूट में B one C two minus C one B two whole square plus फिर आएगा ए वन। ये ध्यान रखिएगा, जो आप जैसे ये पहले लेते हैं तो इन दोनों को गुणा कराना है, फिर अगर आप ये लेते हैं तो A one C two minus A two C one का होल स्क्वायर, नीचे आ जाएगा plus A one B two minus A two B one का होल स्क्वायर। तो ये सब आप फॉर्मूला लिखने के बाद में आपको मान रखने पड़ेंगे। तो आप मान कैसे रखेंगे देखिएगा, आपके पास यहाँ से मैं मान लिख देता हूँ। यहाँ हमारे पास एक्स वन का मान है तीन, वाई वन का मान है चार और जेड वन का मान है माइनस एक। एक्स टू का मान है हमारे पास एक, वाई टू का मान हमारे पास तीन और जेड टू का मान है हमारे पास, जेड टू का मान है हमारे पास एक। ए वन का मान है हमारे पास दो, बी वन का मान है हमारे पास एक, सी वन का मान है हमारे पास माइनस तीन, ए टू माइनस एक, बी टू थ्री और सी टू टू। ये मान हमारे पास पड़े, ये मान हमको इस फॉर्मूले में रखने पड़ेंगे। तो इस फॉर्मूले में रखने के लिए पहले तो हम ये ज्ञात कर लेते हैं X two minus X one, Y two minus Y one, Z two minus Z one. ये A one B one C one, ये A two B two C two. तो पहले आपको ये ज्ञात करना है सारणिक बना के। तो सारणिक बना के पहले आप इसको ज्ञात करेंगे, फिर नीचे यहाँ पर ये संख्या लिखी हुई है, फिर इसको आप सॉल्व करेंगे। तो ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है, थोड़ा लंबा हो जाता है, है तो ईजी लेकिन ये लंबा हो जाता है। तो मेरा कहना यही है कि अगर आपके पास रेखाएं दी हुई है कार्तीय रूप में तो आप उसको बदल दो सदिश में, और सदिश में बदलने के बाद आप सदिश का सूत्र लगा लीजिए, इजीली आपसे क्वेश्चन हो जाएगा। अगर आप ये लगाना चाहते हो तो ये भी लगा सकते हैं, X two minus X one कर लीजिए, इसके अंदर से माइनस, इसके अंदर से माइनस, इसके अंदर से माइनस मान रख दीजिए। यहाँ पर A one A two B one B two C one C two के मान यहाँ पर रख दीजिए, सारणी खोलिए, फिर आपको ये भी सॉल्व करना पड़ेगा, B one C two minus C one B two का होल स्क्वायर, इस प्रकार से संख्या यहाँ पर भी सॉल्व करनी पड़ेगी। तो ये थोड़ा लंबा हो जाता है, इसलिए आप इसको ध्यान रखिएगा कि अगर आपके पास कार्तीय समीकरण आता है तो आप उसको क्या करिए, सदिश समीकरण में चेंज कर दीजिए।